मौसम का असर हमें अपने शरीर स्वास्थ्य पर भी देखने को मिलता है। जब भी मौसम में बदलाव आता है तो इसका असर हमारी सेहत पर भी ज़रूर पड़ता है। ऐसे में हमारे पैरों की एड़ियां भी नहीं बच पाती हैं, इन पर ज़्यादा असर पड़ता है। इन्हीं परेशानियों में से एक है फटी एड़ियां, जो आपके पाँव की सुंदरता को कम करते हुए दूसरों के सामने शर्मिंदगी भी महसूस करवा सकती हैं। हालांकि आजकल बाज़ारों में कई तरह के प्रोडक्ट आ चुके हैं जो आपको इस समस्या से निजात दिला सकते हैं, लेकिन घर के कुछ उपाय के साथ ही आप एड़ियों के दर्द को दूर कर सकते हैं, साथ ही उन्हें सुंदर भी बना सकते हैं। तो आज की अपनी स्पेशल रिपोर्ट में हम आपको बताएंगे कुछ ऐसे उपायों के बारे में जिनकी मदद से फटी एड़ियों से निजात पाने में आपको बहुत मदद मिल सकती है। आपको बता दें, एड़ियों को मुलायम बनाने के लिए ओट और जोजोबा को मिलाकर एक पैरों पर लगाएं। कुछ ही दिनों तक लगातार ऐसा करने से पैर मुलायम हो जाएंगे। फटी हुई एड़ियों को ठीक करने के लिए आप अंडे और नींबू का मास्क का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एड़ियों को सॉफ्ट बनाने के लिए अंडे और नींबू का मिश्रण तैयार करें। सबसे पहले 2 चम्मच अंडे की जर्दी लें, इसमें 1 चम्मच नींबू का रस लें। इसको 20 मिनट के लिए एड़ियों पर लगाएं, फिर पैर को ठंडे पानी से धो लें। इसी के साथ आप नीम और हल्दी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। गर्मियों के मौसम में एड़ियां फटने लगती है। फटी एड़ियों से राहत पाने के लिए नीम की पत्तियों का पेस्ट बनाएं। इस पेस्ट में थोड़ी सी हल्दी भी मिला लें। इस पेस्ट को तकरीबन 30 मिनट के लिए फटी एड़ियों पर लगाएं। सूखने के बाद पैरों को धो लें। लगातार एक हफ्ते तक ऐसा करने से एड़ियां नर्म होने लगेंगे। cureyen हेल्थ डेस्क से आरती की रिपोर्ट।